चावल के निर्यात पर बैन लगने से निर्यात हो रहा प्रभावित। दरअसल भारत में बढ़ती महँगाई के बीच अभी चार महीने पहले ही सरकार ने गेहूँ के निर्यात पर रोक लगाई थी। अब इसी तरह सरकार ने चावल को लेकर भी सख्ती बरती। गैर बासमती चावल के export पर 20 फ़ीसदी ड्यूटी लगाई गई और चावल की उपलब्धता बढ़ाने के लिए टुकड़ा चावल के निर्यात पर बैन लगा दिया गया। पिछले हफ़्ते सरकार ने नोटिफिकेशन जारी कर गैर बासमती चावल के export पर 20 फ़ीसदी शुल्क लगा दिया और उसी रात टुकड़ा चावल के निर्यात पर भी बैन लगा दिया गया। इसके पीछे दो कारण रहे। पहला, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल में बारिश कम हुई, जिसकी वजह से भारत के चावल उत्पादन में गिरावट दर्ज होने की आशंका जताई गई। वहीं एक जून से 9 सितंबर तक खरीफ फ़सल का सीज़न होता है और इस दौरान किसानों ने पिछले साल की तुलना में 21 लाख हेक्टेयर कम रकबे में धान की बुआई की है। और दूसरा कारण इसके स्टॉक को लेकर है। एक अगस्त को चावल का स्टॉक चालीस दशमलव नौ नौ मिलियन टन था, जो कि पिछले साल 2021 में चवालीस दशमलव चार छह मिलियन टन से कम है। गेहूँ का स्टॉक भी का भी यही हाल है। गेहूँ का स्टॉक छब्बीस दशमलव छह पाँच मिलियन टन था, जो पिछले 14 सालों में सबसे कम था। स्टॉक में कमी सप्लाई को कम करती है, जो कि कीमतों में उछाल का एक बड़ा कारण बन जाती है। अब भारत ने 2021-22 में 9.66 बिलियन डॉलर के 21.21 मिलियन टन चावल का रिकॉर्ड निर्यात किया। इसमें 3.54 बिलियन डॉलर के 3.95 मिलियन टन बासमती चावल और 6.12 बिलियन डॉलर के 17.26 मिलियन टन गैर बासमती चावल का निर्यात किया। केंद्र सरकार की सख्ती केवल 9.83 मिलियन टन चावल पर ही है, जिसका मूल्य 3.36 बिलियन डॉलर है। इसमें 3.89 मिलियन टन टूटे चावल शामिल हैं, जिनका निर्यात प्रतिबंधित कर दिया गया है, और 5.94 मिलियन टन गैर बासमती चावल है, जिसके निर्यात पर 20 फ़ीसदी शुल्क लगाया गया है। अब ये आंकड़े बताते हैं कि चावल के निर्यात का 25 फ़ीसदी भी प्रभावित नहीं हो रहा और इसके मूल्य का एक तिहाई प्रभावित हो रहा है। भारत चावल के मामले में सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है। पिछले साल पिचहत्तर फ़ीसद से भी ज़्यादा बासमती चावल ईरान और अरब के देशों को निर्यात किया गया था। अमेरिका, यूके, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया में भी 10 फ़ीसद export हुआ था।
वहीं लगभग पचपन फ़ीसद गैर बासमती चावल कई अफ्रीकी देशों में export किया गया। नेपाल को भी आठ फ़ीसदी export किया जाता है, जबकि चीन मुख्य रूप से टूटे हुए चावल की ही मांग करता है, जिन्हें अब प्रतिबंधित कर दिया गया है। ऐसे में चीन की परेशानी हो सकती है बढ़ जाए, क्योंकि चीन टूटे चावल से नूडल्स, पशुओं का चारा और वाइन बनाता है। Bureau report, market times TV.